हमारा परिवार हमारी सपने हस्ती खेलती जिन्दगी और एक छोटा सा प्यारा सा आशियाना हमारे रिष्टों की बुनियाद जिन्दगी की सबसे बड़ी खुशी और सबसे बड़ी जरूरत भी परंतो बिना आशियाने के ना तो सपने ही रह पाते हैं और ना ही होटों की मुस्कान आशियाने के बिना जिन्दगी कितनी मुश्किल और जोखिम भरी हो सकती है सिर्फ कल्पना मातर से ही हमारी रुह काप जाती है आज आजादी के इतने साल बाद भी हिंदुस्तान के हर शहर में लाखों लोग अलग या अपने परिवार के साथ खुले आसमान के नीचे हर मौसम की मार को सहते हुए दैनिय जिन्दगी जीने को मजबूर है ये बेघर नागरिक ही हमारी शहर निर्माता है जो शहर के निर्मान तथा विकास में पून रूप से सहायक होते हैं लेकिन इसके बदले हम, हमारा शहर, हमारी सरकारें, हमारा प्रशासन इन्हें क्या देता है फुटपाथ, खाना बदूश जीवन या फिर पुलिस या डंडे जो उनके जीवन को नरक से भी बदतर बना देते हैं इंडो ग्लोबल सोशल सर्वेस सोसाइटी तथा अन्य सामाजिक संस्थाओं के सर्वेक्षन की रिपोर्ट के अनुसार सिर्फ दिल्ली में ही तक्रीबन एक से डेड़ लाख बेघर लोग रहते हैं और यही हाल भारत के तक्रीबन हर शहर का है इसी तरह के बेसहरा साथियों की साहिता के लिए 1960 में IGSSS की इस्थापना हुई ताकि समाज के इन गरीबों तथा उपेक्षित लोगों से जुड़े विकासकारियों को अन्जाम दिया जा सके IGSSS एक गेर सरकारी संगठन है और ये भारत के पंद्रह राज्यों में सक्रिया है IGSSS उद्यश्य यह है कि जहां पर भी वो काम कर रही है वो एक सोसाइटी ऐसा बनाए जहां पर हर विक्ती बेसिक प्रिंसिपल्स क्या बलते ट्रूथ, जस्टीज और डिग्निटी के साथ है ये प्रिंसिपल्स के साथ हम लोग काम करें शहरी अधिकार मंच का गठन करके इन गरीब नागरिकों के लिए काम करना शुरू किया ताकि इन बेघर लोगों को छट, शिक्षा, भोजन, रोजगार और समान सामाजिक वा कानूनी अधिकार मिल सकें तथा ये लोग जहां भी रहें इन्हें नागरिक पहचान पत्र, राशनकार्ड, बैंक खाता तथा अन्य छोटी मोटी सरकारी सुविधाय प्राप्त हो सकें दो अक्टूबर 2009 में इन बेघरों की परेशानियों को नगर, समाज और सरकारी अमलों तक पहुचाने के लिए शहरी अधिकार मंच ने दिल्ली में एक दस दिवसिय रैली का आयूजन किया तीस से ज़्यादा संगठन हैं जो शहरी अधिकार मंच के साथ जुड़े हुए हैं और शहरी अधिकार मंच एक अर्बन पावर्टी का एक फोरम है जिसमें शहरी गरीबी के मुद्दे पर हम लोग सब एक साथ मिल करके उसके लिए काम करते हैं इन बेघर नागरिकों की स्थिती उस वक्त और भी दैनिय हो जाती है जब पारा शूने हो जाता है और इन गरीबों के पास ना तो ठंड से बचने के लिए च्छत और ना ही गर्म कपड़े होते हैं इस इस्थिती में ठंड से मरने वालों की संख्या बढ़ जाती है एक सर्वे रिपोर्ट के अनुसार उत्तर भारत में सन 2009-2010 में ठंड से मरने वालों की संख्या 1000 के आसपास थी और सिर्फ दिल्ली में ही 70 लोगों की सर्दी के कारण मौत हुई 2007 के बाद दिल्ली में बेघरों की आबादी बढ़ी जबकि शेल्टरों की संख्या में कमी आई तब तक ये संख्या 46 थी जो अब घड़कर मात्र 24 रह गई है IGSSS वो मीडिया की पहल पर 6 जनवरी 2010 को दिल्ली हाइकोर्ट ने बेघर लोगों वविस्थापित परिवारों को ततकाल शेल्टर मुहया कराने के आदेश दिये परंतु दिल्ली नगर निगम तथा दिल्ली सरकार का रवया हाइकोर्ट के निर्देशों के बावजूद भी जैसे का तैसा रहा वहीं 22 दिसंबर 2009 को दिल्ली नगर निगम ने पूसा रोड स्थित अस्थाई रेन बसेरों को तोड़ कर 250 बेघरों को सड़क पर ला छोड़ा और उसी दोरान एक विक्ति की मृत्यू हो गई IGSSS ने इन बेघर नागरिकों की दैनिय स्थिती को देखते हुए इनके रात में सोने और रुकने के लिए बसेरों का नर्मान किया और इन्हें ठंड से बचाने के लिए कंबल तथा चिकित सा उपलब्ध करवाई IGSSS ने सरकार के कई सामुदाइक केंद्रों को रैन बसेरों में तबदील कर इन बेघर लोगों को आश्टर दिया ये तीन महिना से नैन बसेरा खुला है तो इसमें थोड़ा आराम है हर्ची का साधन है सर्दी जुखाम बुखार हो जाता है तो दावा भी देते है आई जी SSS ने महिलाओं और बच्चों के लिए 10 फरवरी को रैगर पुरास्थित सामुदाइक केंद्र में शेल्टर शिरू किया यहां स्त्रियों और बच्चों के लिए रहने खाने पीने वा चिकित्सा की सुविधाएं मुहया कराई जाती है एक सबसे बड़ा रिजल्ट मैं कहना चाहूंगी कि वो था कि महलाओं के लिए दिल्ली में एक शेल्टर खोलना जो आज तक नहीं खुला था और वो एक एक लिए शेल्टर जो रेगर पुरा करोल बाग में खुला है इसी तरह दूसरा शेल्टर सरोजनी नगर में बनाया गया जहां पर कई विस्थापित परिवार रह रहे हैं इस तरह के शेल्टरों में महिलाओं तथा बच्चों को छट के साथ साथ सामाजिक सुरक्षा भी मिली है दिल्ली में हमको 15 साल हो गया बहुत समय सी आती थी गुंडा लोग ने पर रहते हैं पुलिस वाले डंडा मारते हैं पुलिस वाले खेते हैं यहाँ पे आ गयें तो सुबधा हो गया IGSSS और अन्य संस्थाओं द्वारा गठित शहरी अधिकार मंच दो वर्षों से इन बेघर नागरिकों के आश्ट्रय के लिए प्रयासरत है इस दोरान IGSSS को बहुत सी मुश्किलों का सामना करना पड़ा जैसे सरकार का पून सहयोग ना मिल पाना और धन की कमी ऐसी तमाम तरह की मुसीबतों के बावजूद भी IGSSS अपने द्रण नश्चे पर कायम है इन बेघरों के प्रती लगन वो इमानदारी से काम करने के लिए दिल्ली सरकार ने इनके काम को काफी सा रहा है तथा इनका काम सब के लिए एक उदाहरन बन गया है IGSSS ने हमेशा हमारे साथ एक बहुत ही योग्य साथी की भूमिका हमारे साथ निभाई है जिसके लिए मैं हमेशा उनका अभारी हूँ और जो हमारी होमलिस नागरिक है उनको भी उनकी सेवाओं से बहुत लाब मिल रहा है जिसके सर पर छट ना हो उसके लिए सर्दी ही नहीं गर्मी और बरसाथ भी जानलेवा साबित होती है IGSSS का उद्दिश है कि इन बेघरों के लिए स्थाई रहन बसेरे बनाए जाएं और इन्हें पेशेवर प्रशिक्षन तथा सरकारी परियोजनाओं से भी जोड़ा जाएं ताकि इनके आजिविका के साधनों में व्रिद्धी हो सके और ये बेघर नागरिक समाज की मुख्य धारा से जुड़ सके आप सभी से अनुरूद है कि जितना भी हो सके इन बेघर गरीब नागरिकों की मदद करें IGSSS को दिये जाने वाले सभी दान आएकर अधिनियम की धारा 80G के तहत कर मुक्त है